बच्चों, आपने पहले वीडियो में કૈસા શોર पाठ नौ के बारे में बात की थी। पाठ समझा और शब्दार्थ और मुहावरे की बात की। अब अभ्यास के बारे में बात करेंगे। तो अब अपनी किताब में चौंसठ पाने पर ध्यान दीजिए। अभ्यास का पहला प्रश्न है, आप अपने घर में पकाई जाने वाली सब्जियों की सूची बनाइए। સૂચિ એટલે યાદી. આપણા ઘરમાં જે શાકભાજી બનતા હોય એના તમારે નામ લખવાના છે. दूसरा प्रश्न, सूची में अपनी पस मनपसंद सब्जियां बताइए और क्यों पसंद है उसका कारण दीजिए। જે યાદી બનાવી છે એમાં તમને મન મનપસંદ જે ભાવતું હોય શાક, સબ્જી એટલે શાકભાજી બનાવેલું, એનું કારણ શું છે ભાવવાનું એ તમારે લખવાનું છે. એ આપ તમારે જાતે લખજો. प्रश्न तीन, भिन्न शब्द पर राउंड कीजिए। एक उदाहरण दिया गया है, जैसे पालक, गाजर, सेब, लौकी। तो सब साग भाजी है, सब्जी है, और सेब क्या है, वह फल है, तो उसके ऊपर राउंड कीजिए, यानी कि गोल चित्र बनाइए उसके ऊपर, शब्द के ऊपर। इस तरह अपने उसका जवाब लिखना है। पहला है ककड़ी, गाजर, बंद गोभी, केला। तो उसमें क्या अलग पड़ता है? तो केला, केला पर राउंड कीजिए। दूसरा है पपीता, मूली, आम, अनार। चारों में क्या अलग है? तो फल है ना, पपीता, आम, अनार। मूली, मूली सब्जी है तो मूली पर राउंड कीजिए। तीसरा प्रश्न है कनेर, धनिया, गुलाब, चमेली। तो कनेर, गुलाब, चमेली ये तीनों क्या है? फूल के नाम है ना। धनिया, धनिया तो मसाले, कोथमीर, तो धनिया पर राउंड कीजिए। चार प्रश्न, चौथा मिर्च, अदरक, फूलगोभी, लहसुन। तो मिर्च, अदरक, लहसुन वो सब मसाले का नाम है। तो फूलगोभी क्या है? सब्जी है, तो फूलगोभी भिन्न शब्द है ना, तो उस पर राउंड कीजिए। तो इस तरह तीसरा प्रश्न अपने किताब में समझिए और नोट में लिख लीजिए। चौथा प्रश्न, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो पहले प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न, हरी रंग की सब्जियों के नाम बताइए। हरे रंग की सब्जियां, सब्जियों के नाम बताइए, वह प्रश्न है। तो उसका उत्तर क्या होगा? हरे रंग की सब्जियां करेला, पालक, मेथी की भाजी, बंद गोभी, भिंडी, लौकी, ककड़ी, ग्वारफली, परवल आदि है ना, तो उसके सबके नाम आप लिख लीजिए।
दूसरा प्रश्न है, कच्चे टमाटर का रंग कैसा होता है? કચ્ચે એટલે કાચા, કાચા ટમેટાનો રંગ કેવો હોય છે? उसका उत्तर है, कच्चे टमाटर का रंग हरा होता है। तो उस तरह जवाब लिखिए। तीसरा प्रश्न, कौन कौन सी सब्जियों का स्वाद कड़वा होता है? करेला, कंकोड़ा और मेथी की भाजी का स्वाद कड़वा होता है, यह उसका उत्तर है। चौथा प्रश्न है, प्रस्तुत इकाई में कौन सी सब्जियों के नाम नहीं आए हैं? तो वह अपने हिसाब से लिख लीजिए और नहीं लिखे तो भी चलेगा। प्रश्न पाँच, हलवा बनाने में गाजर या लौकी के अलावा कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होती है? હલવો બનાવવો હોય તેમાં કઈ કઈ વસ્તુની જરૂર પડે? तो उसका उत्तर है, हलवा बनाने के लिए गाजर या लौकी के अलावा, अलावा એટલે એના સિવાય, चीनी, घी, पानी, इलायची, काजू, बादाम, पिस्ता आदि की ज़रूरत होती है। यानी कि सब चीज़ों से हलवा बनता है। तो इस तरह जवाब लिख लीजिए। और छठा प्रश्न है, ऐसे फल बताइए जिसकी सब्जी भी बनाई जाती है। फल तो आप खाते हैं लेकिन उसकी सब्जी भी बनाई जाती है, उस तो वह क्या फल है? तो आम, केला, अमरूद, अंगूर आदि फलों की सब्जी भी बनाई जाती है। तो उसका उत्तर आप लिख लीजिए। अब प्रश्न पाँच, नीचे दिए गए चित्र का वर्णन कीजिए। तो चित्र में जो आपको दिखाई दे रहा है, सब्जियां बेच रहा है, कई लोग सब्जी खरीद रहे हैं, उसके पास एक कुत्ता खड़ा है, तो क्या क्या फल सब्जी दिखाई देती है वो भी आप लिख सकते हैं। तो चित्र के बारे में आप दो चार वाक्य अपने हिसाब से चित्र देखकर लिख लीजिए। अब प्रश्न छः, पासठ में पत्ते पर चित्रों के आधार पर कहानी, कहानी એટલે वार्ता कथन कीजिए। तो वह आपको सोचकर लिखना है। उसमें चार चित्र दिए गए हैं, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो पहले चित्र में आप दिखाई दे रहे हैं ना, दिखाई देता है कि हाथी और पेड़ दोनों दिखाते हैं, तो दोनों मित्र थे, वो इस तरह आप लिख सकते हैं। दूसरा है, दूसरा चित्र में हाथी पेड़ की डाली तोड़ रहा रहा है, लेकिन पेड़ मना कर रहा है, मना એટલે ना बोलता है कि मैं उपयोगी हूँ, मुझे मत तोड़ो, इस तरह वह बोलता है पेड़। तीसरे चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? सूर्य दिखाई दे रहा है, तो सूर्य की गर्मी से, गर्मी के कारण हाथी बहुत व्याकुल होता है, इस तरह चित्र में दिखाई देता है। और चौथे चित्र में क्या है? पेड़ ने हाथी को बुलाया और अपनी छाया में रहने का कहा।
हाथ ऊँचा करके पेड़ हाथी को बुला रहा है कि मेरे पास आ जाओ और मेरी छाँव में आराम करो। तो उसके बहुत मज़ा आता है ना, गर्मी की ऋतु में तो पेड़ की छाया बहुत अच्छी लगती है। तो इस तरह उसके उस हाथी को आराम मिला। इस तरह हमें क्या उसमें सीख मिलती है कि हमें पेड़ को नहीं तोड़ना चाहिए और कई पेड़ हमें बड़े करना चाहिए, यानी कि बोना चाहिए। तो इस तरह हमें अपने हिसाब से वह कहानी लिखकर अपनी रफ नोट में लिख लीजिए। और अब अब ये छियासठवें पेज पर सातवां प्रश्न है, उसमें क्या है, दो चित्र दिया है, एक और दो। तो दोनों चित्र में अलग अलग चित्र में अपने दिखाई दे रहा है। पहले चित्र में किसान खेती कर रहा है, दूसरे चित्र में क्या है, तो जो सब्जियां बड़ी हो गई है ना, पक गई है ना, उसको तोड़ रहा है। और एक बकरी दिखाई दे रही है, दो लड़का है पहले चित्र में। दूसरे चित्र में क्या है, एक लड़का सब्जी को खा रहा है। और इस तरह आपको जो दिखाई देता है वो आपको लिखना है। वो तो चित्र है और कभी भी कोई भी चित्र है तो उसमें जो दिखाई दे वो आप लिखकर लिख सकते हैं। तो अपने हिसाब से लिख लीजिए। अब स्वाध्याय के बारे में बात करेंगे। स्वाध्याय में क्या है, प्रश्न एक, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बिरजू चाचा कहाँ आराम कर रहे हैं? तो उसका उत्तर क्या है, बिरजू चाचा पेड़ की छाया में आराम कर रहा है। पेड़ એટલે झाड़। तो अपने तो सीखा है ना इकाई में कि बिरजू चाचा पेड़ की छाया में आराम कर रहे थे, तो उसका उत्तर है। दूसरा क्या है, कचुम्बर में कौन कौन सी सब्जियों का उपयोग होता है? तो कचुम्बर में बंद गोभी, मूली, गाजर, बीट, प्याज, ककड़ी, मिर्च, टमाटर आदि सब्जियों का उपयोग होता है। इस तरह आपको जवाब लिखना है। तीसरा प्रश्न है, आलू से खाने की क्या क्या चीज़ें बनती है? आलू से चाट, चिप्स, टिकिया जैसी चटपटी और मज़ेदार खाने की चीज़ें बनती है। चौथा प्रश्न है, मसालों से रसोई में क्या होता है? तो मसालों से रसोई में खाद और स्वाद, स्वाद એટલે આપણને મજા આવે ને ખાવાની, स्वाद और सुगंध मिलते हैं। मसालों से रसोई में स्वाद और सुगंध मिलते हैं। इस तरह जवाब लिखना है। पांचवा प्रश्न है, बैंगन ने सबको क्या सलाह दी? बैंगन ने सबको शांत किया और कहा, आप सब अपने अपने स्थान पर सही एवं उपयोगी है। तो इस तरह पांचवा जवाब लिख लीजिए। और छठा प्रश्न है, बच्चों को कौन कौन सी सब्जियां बहुत पसंद होती है?
बच्चों को आलू, गाजर, शकरकंद और टमाटर जैसी सब्जियाँ बहुत पसंद है। इस तरह आप जवाब लिख सकते हैं। अब सातवां प्रश्न है, जमीन के नीचे पैदा होने वाली सब्जियों के नाम बताइए। तो उसका उत्तर है शकरकंद, आलू, गाजर, बीट आदि आदि એટલે वगैरह आदि जमीन के नीचे पैदा होने वाली सब्जियों के नाम है। तो इस तरह सातवां जवाब लिख लीजिए। अब आठवां प्रश्न, बेलों पर कौन कौन सी सब्जियां होती है? बेलो એટલે વેલા पर। बेलों पर लौकी, करेला और ककड़ी जैसी सब्जियां बेलों पर होती है। तो इस तरह हमें स्वाध्याय के आठ प्रश्न है वो सुंदर अक्षर में लिख लेना है। अब आगे देखिए, नीचे दी गई सब्जियों के रंग, रूप, आकार या स्वाद के बारे में दो दो वाक्य लिखिए। तो उसमें पांच नाम दिया है ना, बैंगन, टमाटर, करेला, लौकी और गाजर। तो सबके बारे में दो दो वाक्य लिखना है। तो पहला है बैंगन। तो बैंगन काले रंग का होता है। बैंगन गोल या लंबा होता है। इस तरह आप लिख सकते हैं। टमाटर दूसरा है, तो टमाटर का रंग कैसा है? पक्का टमाटर लाल होता है और कच्चा टमाटर टमाटर लीला रंग, हरे रंग का होता है। तो इस तरह आप लिख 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 सकते हैं। टमाटर लाल होता है और टमाटर गोल होता है, उसका आकार कैसा होता है? गोल होता है। तो इस तरह आप टमाटर के बारे में लिख लीजिए। करेला, करेला हरे रंग का, हरे એટલે लीला, करेला हरे रंग का होता है और उसका स्वाद कैसा होता है? तो आपको पता है ना, उसका स्वाद कड़वा होता है। तो इस तरह लिख लीजिए। लौकी, लौकी એટલે दूधी, लौकी हरे रंग की और लंबी होती है और लौकी से क्या बनता है? सब्जी तो बनती है, लेकिन उसका हलवा भी बनता है। तो उस तरह आप लिख सकते हैं। पांचवा है गाजर। गाजर लाल रंग का होता है और गाजर का हलवा बनता है। तो आप दो दो वाक्य सब सब्जियों के बारे में लिख लेंगे। तीसरा चित्र, तीस, तीसरा प्रश्न क्या है? चित्र के आधार पर लेखन लेखन कीजिए। એટલે कि जो चित्र में दिखा दिखाई दे रहा है उसके बारे में आप लिख सकते हैं। कई लोग सब्जी खरीद रहे हैं, लोग सब्जियां बेचते हैं, सब्जी वाले, कुत्ता एक खड़ा है। तो सब्जियों और फलों के बारे में जो आप चित्र में दिखाई देता है उस तरह आप जवाब लिख लीजिए।
प्रश्न चार, नीचे दिए गए वाक्यों का मातृभाषा में अनुवाद कीजिए। માતૃભાષા યાની કે ગુજરાતી, હિન્દીનું ગુજરાતી કરવાનું છે. પ્રશ્ન ચાર, पहला वाक्य क्या है? सभी सब्जियों मेरे बिना અધૂરી है. બધી શાકભાજી એટલે કે બધા શાકભાજી મારા વગર અધૂરી છે, તો અધૂરા છે શાકભાજી, એ રીતે લખી શકો છો. ગાજર સે હલવા બનતા હે, દૂસરા વાક્ય હે ને, તો એનું ગુજરાતી ગાજરથી હલવો બને છે. तीसरा, मसाले रसोई में स्वाद और सुगंध प्रदान करते हैं. તો મસાલા રસોઈમાં સ્વાદ અને સુગંધ આપે છે, પ્રદાન કરતે હે આપે છે એમ. મસાલા રસોઈમાં સ્વાદ અને સુગંધ આપે છે. ચોથા વાક્ય क्या है? કરેલા સ્વાસ્થ્ય કે લીએ બહુત લાભદાયી હે. કારેલા સ્વાસ્થ્ય માટે એટલે કે તંદુરસ્તી માટે ખૂબ જ લાભદાયક છે. પાંચવા વાક્ય, બિરજુ ચાચા સો ગયે એટલે બિરજુ કાકા સૂઈ ગયા. તો આ રીતે હિન્દીનું ગુજરાતી પાંચે પાંચ વાક્યનું તમારે હિન્દી વાક્ય લખવાનું, એની નીચે ગુજરાતી વાક્ય લખવાનું. તો આ રીતે જવાબ લખવાના છે બાળકો. अब देखिए, पता कीजिए और लिखिए। तो उसमें क्या है, जब तुम इस इकाई को पढ़ रहे हो उस समय खेतों में कौन कौन सी सब्जियां होगी, तो आप तो सोचेंगे कि इस प्रश्न का उत्तर किस तरह लिखेंगे। तो आप अब उस इकाई को पढ़ रहे हैं तो आपको मार्केट में यानी कि अपनी मम्मी क्या क्या શાકભાજી કે સબ્જિયાં ઘર में લાતી है, तो इस तरह आप उसका जवाब लिखिए। इनमें से कौन कौन सी सब्जियां होगी એટલે કે જે જે શાકભાજી હોય એના નામ લખવાના છે. તો બેલો પર એટલે વેલા પર કયા કયા શાકભાજી થાય, પૌધે પર, પૌધે એટલે નાના નાના છોડ ઉપર, અને જમીન કે નીચે એટલે જમીનની અંદર. તો इस तरह तीन ભાગ પાડ કે એટલે કે पहला बेल पर, तो बेला पर क्या क्या, ककड़ी, करेला, तोरई, लौकी, परवल, ये सब बेल पर होते हैं ना सब्जियों के नाम। तो पहला एक के नीचे ये सब लिखेंगे। पौधे पर, पौधे એટલે કે છોડ પર, तो धनिया, बंद गोभी, टमाटर, पालक, बैंगन, भिंडी, ये सब सब्जियों के नाम लिखेंगे। पौधे पर होने वाली सब्जियां है। और ज़मीन के नीचे એટલે કે ज़मीन के अंदर है, तो उसमें क्या क्या सब्जियों के नाम आते हैं? ગાજર, આલુ, પ્યાજ, પ્યાજ એટલે ડુંગળી, મૂલી, આલુ, આલુ એટલે બટેકા, લસણ, શકરકંદ એટલે શક્કરિયું અને લસણ. તો આ બધા શાકભાજી છે એ कहाँ होते हैं? ज़मीन के नीचे એટલે ज़मीन के अंदर। तो तीसरा भाग में वो सब सब्जियों के नाम लिखेंगे। तो इस तरह आप अपने नोट में लिख लीजिए। अब प्रश्न छ, निम्नलिखित शब्दों का उदाहरण के अनुसार वाक्य प्रयोग कीजिए। तो उसमें क्या है? प्रशंसा, अधूरा, पसंद, भलाई અને शांत, ये सब शब्द दिया है ना, तो उसका शब्दों उदाहरण के अनुसार प्रशंसा तो निंदा એટલે કે विरोधार्थी शब्द, विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं। तो इस तरह विपरीतार्थक शब्द बनाते हुए लिखना है। तो उसका एक उदाहरण दिया है, प्रशंसा तो अच्छे कार्य करने वालों की प्रशंसा होती है। दूसरा क्या है? निंदा, बुरे कार्य करने वालों की निंदा होती है। इस तरह अपने हिसाब से आप लिख लीजिए। अधूरा, अधूरा यानी कि उसका विरोधी क्या होता है? पूरा। पसंद तो उसका विरोधी नापसंद। भलाई तो उसका विरोधी बुराई, भलाई तो बुराई। शांत तो उसका जवाब अशांत। तो इस तरह विपरीतार्थक शब्द लिख लीजिए। उसका वाक्य बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसके उदाहरण दिए हैं, इस तरह आप लिख भी सकते हैं, लिखना है तो। निम्नलिखित प्रश्न सात, निम्नलिखित शब्दों का उदाहरण के अनुसार वाक्य प्रयोग कीजिए। तो उसमें क्या है? सुगंध, आरोग्य, मनभावन, सरताज, बहुत, ये सब शब्द दिए गए हैं ना, तो समानार्थ, समान अर्थ वाले। તો સુગંધ તો એને હિન્દીમાં બીજો શબ્દ સમાનાર્થીમાં શું કહેવાય? સુવાસ. સુવાસ એટલે સુગંધ. સુગંધ અને સુવાસ બે એક જ છે, પણ उस तरह सुगंध तो उसका वाक्य भी बना सकते हैं, फूलों की सुगंध सबको अच्छी लगती है। અને सुवास तो फूलों की सुवास सबको अच्छी लगती है। दोनों एक ही है, लेकिन उसका समानार्थी समान यानी कि સરખા ગુજરાતીમાં। तो बीज दूसरा क्या है? આરોગ્ય. આરોગ્ય એટલે સ્વાસ્થ્ય। મનભાવન તો મનપસંદ। સરતાજ એટલે સર્વશ્રેષ્ઠ। बहुत, बहुत એટલે ज़्यादा એમ કહીએ ને अधिक, बहुत तो अधिक। तो इस तरह आप उसका समानार्थी शब्द लिख लीजिए। और उसका वाक्य जो बनाना है तो आप बना भी सकते हैं, लेकिन न बनाए तो भी चलेगा। तो इस तरह सातवां प्रश्न पूरा होता है। अब आठवां प्रश्न, भाषा सज्जता। तो भाषा सज्जता में क्या है? क और ख दो भाग दिया है ना, और क में क्या लिखा है? मनोज ने गाजर खाया। ख में मनोज ने बड़ा गाजर खाया। गाजर खाया लेकिन कैसा? तो कि बड़ा गाजर। तो उसका विशेषण, विशेष शब्द है ना, उसकी विशेषता दिखाई दी गई है। टोकरी में शकरकंद है, शकरकंद એટલે शकरिયું। टोकरी में मीठा शकरकंद है, शकरकंद तो है, कैसा? तो कि मीठा। तो उसका विशेष शब्द है मीठा विशेषण। घोड़ा दौड़ता है, दूसरा ख में क्या है? काला घोड़ा दौड़ता है। तो घोड़ा दौड़ता है, लेकिन घोड़ा कैसा है? तो उसका काला रंग है, काला घोड़ा। तो काला शब्द क्या है? उसकी विशेषता है। गाय चरती है, तो गाय कैसी है? सफ़ेद गाय चरती है। सफ़ेद शब्द से उसका विशेषण है। लड़के पढ़ते हैं, लड़के पढ़ते हैं। ख में क्या लिखा है? तीन लड़के पढ़ते हैं। कितने लड़के हैं? तीन। तो तीन शब्द लड़के की विशेषता है। गिलास में दूध है। ख में क्या लिखा? गिलास में थोड़ा दूध है। दूध है लेकिन कैसा? तो कि थोड़ा। तो आप जानते हैं कि क विभाग में निर्देशित शब्द गाजर, शकरकंद, घोड़ा, गाय, लड़के और दूध, ये शब्द संज्ञाएं हैं और इन संज्ञाओं की विशेषता बताने वाले शब्द ख में पहला क्या है? बड़ा। दूसरे में टोकरी में मीठा शकरकंद है तो मीठा। तीसरा क्या है? काला घोड़ा, तो काला शब्द है ना, वो विशेषण है। सफेद गाय, गाय कैसी है? सफेद। लड़के कितने हैं? तीन। तो बड़ा, मीठा, काला, सफेद, तीन और थोड़ा। अतः ये शब्द क्या है? विशेषण है। विशेषता बता है, बताता है ना, इसलिए उसे विशेषण कहते हैं। तो इस तरह आप अपनी किताब में लिख लीजिए। अब आगे क्रिया पढ़िए और समझिए। तो उसमें एक लड़की है, उसके हाथ में क्या है? किताब है। तो नीचे लिखा है ना, मयूरी पढ़ती है। दूसरा चित्र में मीना दौड़ती है, दौड़ती हुई दिखाई देती है ना लड़की। तीसरा चित्र में सोनल खाना खाती है। चौथा, सचिन खेलता है, बॉल के साथ खेलता है ना, उसका लड़के का नाम सचिन होगा। सलीम पानी पीता है, तो पानी पीते हुए दिखाई देता है ना लड़का, तो वो क्या पीता है? पानी पीता है। जोसेफ लिखता है, जोसेफ क्या करता है? लिखता है। तो ऊपर दिए गए वाक्यों में पढ़ती है, दौड़ती है, खेलता है आदि शब्द क्रियाओं का निर्देश करते हैं, निर्देश यानी बताते हैं। तो अतः, अतः એટલે इसलिए ये सब क्या है? ये सब क्रियापद है। जो पद किसी कार्य के करने या होने का बोध कर, करवाता है, करवाए, वह शब्द क्रिया कहलाता है। तो इस तरह आपको देखकर ही लिखना है। इतना जानिए। तो उसमें क्या है? हिंदी शब्द है, उसमें उसके पास गुजराती शब्द लिखा है। आलू, आलू यानी कि बटाका, बटाटा तो लिखा है ना गुजराती में, तो आप देखकर ही लिखना है। गाजर उसके नीचे है तो गाजर। बैंगन, तो इसका जवाब क्या है? રીંગણ। ગુજરાતીમાં રીંગણું કહીએ ને આપણે રીંગણ। અદરક એટલે કે આદુ। શકરકંદ તો શક્કરિયું। બંધ કોબી તો કોબીજ। શલગમ એટલે બીટ। કરેલા એટલે કારેલું। મિર્ચ એટલે મરચું। કકડી એટલે કાકડી। લૌકી એટલે દૂધી। ભીંડી ભીંડો. ફૂલકોબી એટલે ફુલેવર, મટર એટલે એનો જવાબ શું થાય? વટાણા, ટમાટર એટલે ટામેટું અને ધનિયા એટલે ધાણા. तो इतना जानिए, ये शब्द हिंदी और गुजराती में दिया गया है तो उसको देखकर ही लिखना है तो आप लिख लीजिए। तो यहाँ आपका कैसा शोर, इक्का इक्का सब पूरा होता है, अभ्यास और स्वाध्याय और भाषा सज्जता, इतना जानिए। ये सब आप अपने हिसाब से नोट में लिख लीजिए और समझ लीजिए। और मैं पीडीएफ भेजूँगी ना, उसमें से जो लिखना है वही आपकी फेर बुक में लिखना है, सब नहीं लिखना, सब तो अपनी रफ नोट में लिख लीजिए तो भी चलेगा। આવજો બચ્ચો.